Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज़ आप लोगों के लिए NEET 2021 की counselling का जो स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है। फाइनली official notice जो है रिलीज हो चुका है NEET 2021 के लिए। एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तो आज की सबसे बड़ी खुशखबरी है गाइज़, आज जो official notice जारी हुआ है उसके अंदर जो पॉइंट्स दिए गए हैं, जो मेन गाइडलाइंस दी गई है वो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, counselling कब से स्टार्ट हो रही है, कौन से पॉइंट्स का आपको ध्यान में रखना है, क्या गाइडलाइंस दी गई है, वो पूरी इन्फॉर्मेशन गाइज आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नीट की counselling, all India quota and state quota, cut off और official notice से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। तो गाइज हम डायरेक्टली चलते हैं कि NEET 2021 की counselling को लेकर जो official notice जारी किया गया है वो क्या नोटिस जारी किया गया है, तो ऑफिशियली अनाउंस्ड हो चुका है वो, तो देखिए। तो गाइज आप देख सकते हैं आज ही के दिन ये नोटिस रिलीज हुआ है। ठीक है, अर्जेंट अटेंशन कैंडिडेट्स के लिए है, नीट के counselling के अंदर जो पार्टिसिपेट करने वाले हैं। The counselling for NEET PG, सबसे पहले NEET PG की बात हो रही है। NEET PG scheduled to commence from twelfth January. ठीक है, आ, जैसे ही मैंने वीडियो बनाई थी मैंने पहले ही बता दिया था कि 12 जनवरी से जो है counselling स्टार्ट होने वाली है। However the following change modifications in the counselling scheme will be implemented from the academic year 2021 to 22। ठीक है, तो कुछ चेंजेस या मॉडिफिकेशन दिए गए हैं counselling को लेकर, तो नीचे वो चेंजेस दिए गए हैं वो आप देख सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले NEET counselling up to 2020, 2020 तक जो नीट की counselling होती थी वो कैसे होती थी ये बताया गया है। दो राउंड्स होते थे ऑल इंडिया कोटा counselling के, राउंड वन और राउंड टू। ठीक है, और जो सीट्स होती थी वो रिवर्ट कर दी जाती थी सेकेंड राउंड के बाद, जो भी वैकेंट सीट होगी वो स्टेट्स के अंदर बैक कर दी जाती थी, मूव कर दी जाती थी। ठीक है, लेकिन अब NEET 2021 के अंदर क्या कर दिया, दो राउंड ना होकर चार राउंड्स कर दिए गए हैं, round one, round two, mop up round and stray vacancy round. ठीक है, कोई भी सीट रिवर्ट नहीं की जाएगी स्टेट में आफ्टर कंपल्सन ऑफ राउंड टू, क्योंकि मॉपअप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के थ्रू ही वो फिल की जाएगी। अब गाइज नेक्स्ट है आ, जो सेकंड इंफॉर्मेशन है 2020 के अंदर क्या होता था, unfilled NRI, Muslim minority, Jain minority seats are reverted to the deemed universities after compulsion of mop up round of conduction of stray vacancy round by deemed universities. ठीक है, तो पहले क्या होता था कि जो अनफिल्ड एनआरआई सीट्स हो जाती थी या मुस्लिम माइनॉरिटी या जैन माइनॉरिटी की जो सीट्स होती थी वो डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के जो mop up round, stray vacancy round वगैरह होते थे उनके उसमें उनमें रिवर्ट कर दी जाती थी और उनके थ्रू फिल की जाती थी। ठीक है, अब क्या कर दिया है 2021 के अंदर unfilled NRI, Muslim minority, Jain minority seats to be converted to Indian national seats. अब जो ये माइनॉरिटी सीट्स रहेगी ये कन्वर्ट की जाएगी इंडियन नेशनल सीट्स के अंदर, हाँ, अंदर। ठीक है, After exhaustion of all the eligible NRI, Muslim minority, Jain minority candidate during the mop-up round before the reverting it back to the respective deemed universities. तो गाइज बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद जो reservation policy है उसका दिया है। 2021 के अंदर जो ऑल इंडिया कोटा की reservation policy थी वो क्या थी, एससी के लिए 15% reservation, एसटी के लिए 7.5%, OBC के लिए 27% एंड गाइज EWS category के लिए 10% और PWD के लिए 5%। अब 2021 के अंदर देखिए कुछ चेंजेस है क्या, SC 15% no change, ST 7.5% no change, OBC 27% no change, EWS 10% no change and PWD 5% no change. मतलब ये गाइडलाइन जो है, पॉइंट जो है वो सेम है, वो चेंज नहीं हुआ है। उसके बाद guys counselling for PG DNB seats was not conducted by MCC और DGHS MOHFW, ठीक है। MCC के थ्रू जो counselling है वो कंडक्ट नहीं करवाई गई थी और अब की बार क्या होने वाला है, MCC के थ्रू ही, MCC of DGHS MOHFW के थ्रू ही जो counselling है वो कंडक्ट होने वाली है। उसके बाद guys offline stray vacancy round conducted by respective central universities और इंस्टीट्यूट्स, ठीक है। ऑफलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड, अ, होता था, अ, पर्टिकुलर सेंटर्स के अंदर, यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट अपना कंडक्ट करवाते थे। अब की बार क्या कर दिया कि ऑनलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड भी MCC ही कंडक्ट करवाएगी of central universities, institute, all India quota and DNB seats, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो अगर आप counselling में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो गाइज क्लियर बात यह है कि 12 जनवरी से आपकी counselling स्टार्ट होने वाली है और जो 2020 की counselling में जिनने पार्टिसिपेट किया था और जो 2021 की में भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिनने ड्रॉप ले लिया था, ठीक है, तो उ-, उनको कुछ पॉइंट्स क्लियर करने की ज़रूरत है जो कि यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत भी कन्फ्यूजन होता है तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो गाइज जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you.